हेलो दोस्तों, मैं आज आपको बताने वाला हूं बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग software जो कि आपकी वीडियो को कन्वर्ट भी करेगा, एडिटिंग भी करेगा, स्क्रीन रिकॉर्डिंग भी करेगा आपके लैपटॉप या PC की, और साथ ही साथ डाउनलोडिंग भी करेगा और आपकी वीडियो को प्ले भी करके दिखाएगा मीडिया प्लेयर। इसलिए वन मैन आर्मी software. सोच में पड़ गए हो ना कि ऐसा कौन सा software? हाँ, मैं आपको बताता हूं। और अगर आपको भी जानना है कि ये कौन सा ऐसा वन मैन आर्मी software है जो कि इतनी मल्टीपल ऑप्शंस आपको प्रोवाइड करता है, जो कि बाकी सॉफ्टवेयर्स की आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी इस software के बाद,
अच्छा।
तो आपको मेरी ये वीडियो लास्ट तक ज़रूर देखनी होगी और वो भी बिना स्किप किए। और अगर आप स्किप कर दोगे तो आप इस software को सीख नहीं पाओगे और जान नहीं पाओगे इसके अदर फीचर्स के बारे में। तो इसलिए आपको मेरी ये वीडियो लास्ट तक ज़रूर देखनी होगी, वो भी बिना स्किप किए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। और शुरू करने से पहले हेलो दोस्तों, मैं हूं सलमान और Technology Gyan Salman में आपका हमेशा की तरह स्वागत है।
दोस्तों सबसे पहले आपने गूगल पे सर्च करना है wondershare UniConverter 14, एंटर करना है और सबसे पहली जो लिंक आएगा ये ऑफिशियल साइट है इस software की। आपने Free डाउनलोड पे क्लिक करना है। इसके बाद आपके सामने वेबसाइट ओपन हो जाएगी और यहाँ से आपने Free डाउनलोड पे क्लिक करके तो डाउनलोड कर लेना है। और साथ ही इसको डाउनलोड होने के बाद आपने इसको इंस्टॉल कर लेना है। दोस्तों यहाँ से आपने इसको डाउनलोड कर लेना है। दोस्तों इंटरफेस आपके सामने इंस्टॉल करने के बाद ऐसा आएगा। सेकंड ऑप्शन my files आएगी और थर्ड ऑप्शन जो है वो टूल्स की है। दोस्तों यहाँ पे आपको जितने भी इसके अंदर ऑप्शंस हैं, जितने भी टूल्स हैं, वो सारे यहाँ पे आपको अवेलेबल मिलेंगे। दोस्तों यहाँ पे आप कन्वर्ट जो है वो 1000 प्लस फॉर्मेट्स को यहाँ पे कन्वर्ट कर सकते हो। और इसके बाद जो ऑप्शंस आ रही हैं डाउनलोडिंग की, दोस्तों यहाँ पे आप 10,000 प्लस जो वीडियो साइट्स हैं और म्यूज़िक वाली, यहाँ पे आप इसको डाउनलोड कर सकते हो। दोस्तों यहाँ पे अगर आप कंप्रेस करते हो किसी भी वीडियो को तो आपकी जो क्वालिटी रहेगी वो कम नहीं होगी। दोस्तों आप यहाँ से अपनी जो वीडियो है वो भी एडिट कर सकते हो। मर्ज की स्क्रीन रिकॉर्डिंग के बाद आपको डीवीडी बर्नर, डीवीडी बर्नर की ऑप्शन मिलेगी।
और इसके बाद दोस्तों आपको जो ऑप्शंस मिलेगी वो मीडिया प्लेयर की, और ये जो मीडिया प्लेयर है ये 4K और 8K HD video को सपोर्ट करता है। और इसके बाद आप थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करोगे मोर टूल्स, दोस्तों यहाँ पे आप जेफ मेकर कर सकते हो, इंट्रो आउटर कर सकते हो, फिक्स मेटा डाटा कर सकते हो, इमेज को कन्वर्ट कर सकते हो, इसके बाद डीवीडी को कन्वर्ट कर सकते हो, सीडी बर्नर कर सकते हो और वीआर कन्वर्ट भी कर सकते हो दोस्तों। और इसके बाद सबसे अमेजिंग दोस्तों आप फाइल ट्रांसफ़र भी कर सकते हो ऑप्शन। इसके नीचे स्क्रॉल डाउन करोगे तो आपको एआई लैब मिलेगी, जिसमें आप जो वाटर मार्क है उसको रिमूव कर सकते हो, वॉइस चेंज कर सकते हो, वोकल रिमूव कर सकते हो, नॉइस रिमूव कर सकते हो और वाटर मार्क एडिट कर सकते हो, स्मार्ट ट्रिमर कर सकते हो दोस्तों। और इसके बाद आपकी जो वीडियो है उसको आप रिसाइज कर सकते हो क्रॉप करके, सब टाइटल एडिट कर सकते हो, बैकग्राउंड रिमूव कर सकती हो, एआई पोर्ट्रेट भी आपको इसमें मिलेगा। और इसके बाद जो लेटेस्ट फ़ोन में आपको ऑप्शंस मिलती हैं वीडियो स्टेबलाइजेशन की, वो भी आपको देखने को मिलेगी लास्ट में। तो दोस्तों अभी जो इसका इंटरफेस है, कन्वर्ट की ऑप्शंस पे आप क्लिक करोगे तो आपको ऐसा इंटरफेस मिलेगा। डाउनलोडर पे क्लिक करोगे तो आपको ऐसा इंटरफेस मिलेगा। और इसके बाद कंप्रेसर पे अगर आप क्लिक करोगे तो आपको ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा। और इसके बाद एडिट पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे दोस्तों आप अपनी वीडियो को एडिट कर सकते हो, अफेक्ट्स भी आपको देखने को मिलेंगे, ट्रिम भी कर सकती हो, क्रॉप कर सकते हो, वाटर मार्क कर सकते हो और अपनी वीडियो की स्पीड को कम ज़्यादा कर सकते हो, ऑडियो सपोर्ट कर सकते हो, सबटाइटल कर सकते हो, मर्ज। दोस्तों यहाँ पे आप अपनी वीडियोस की मर्ज भी कर सकते हो, ऑप्शंस उसके बाद आपको देखने को मिलेगी। और दोस्तों स्क्रीन रिकॉर्डिंग, दोस्तों स्क्रीन रिकॉर्डिंग का इंटरफेस आपको ऐसा देखने को मिलेगा। यहाँ पे आप फुल स्क्रीन भी रिकॉर्ड कर सकती हो, वेबकैम रिकॉर्डिंग भी कर सकती हो, ओनली ऑडियो रिकॉर्डिंग भी कर सकती हो और सबसे ज़्यादा एप्लीकेशन रिकॉर्डिंग। दोस्तों मैं जस्ट इस एप्लीकेशन की ही रिकॉर्डिंग करना चाहता हूँ, मतलब फुल स्क्रीन की नहीं करना चाहता, तो ये सबसे बेस्ट है कि आप इसकी भी ओनली एप्लीकेशन रिकॉर्डिंग भी कर सकते हो, इसमें आपको ऑप्शंस देखने को मिलती है। और इसके बाद आप डीवीडी बर्नर, दोस्तों यहाँ से आप इस डीवीडी बर्न भी कर सकते हो। और इसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप टूल्स पे क्लिक करोगे तो ये आपको सारी जो एआई लैब है वो आपको सारे ऑप्शंस जो हैं वो देखने को मिलती हैं। रिमूव वाटरमार्क भी कर सकते हो, 2.0 वर्जन इसका अपडेट वर्जन है दोस्तों। वॉइस रिमूव, वोकल्स और वाटरमार्क एडिटर और स्मार्ट ट्रिमर और auto crop, subtitles, remove backgrounds, AI portrait, video stabilization, और भी दोस्तों ये सारी image convert, GIF maker, media meta data, दोस्तों ये सारी ऑप्शंस आपको यहाँ पे देखने को मिलती हैं। मतलब ओपन करेंगे ये सॉफ्टवेयर तो ये आपको इंटरफेस, इसका जो फर्स्ट लुक है ये आपको ऐसी देखने को मिलेगी। ये इसका फर्स्ट लुक इंटरफेस है सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करने के बाद।
दोस्तों अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो जल्दी से जाके वीडियो को लाइक कर देना और ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर कर देना, क्योंकि नॉलेज शेयर करने से ही बढ़ता है। और जिसको इस वन मैन आर्मी सॉफ्टवेयर के बारे में नहीं भी पता होगा तो उसको भी आप शेयर कर देना, तो इसलिए ताकि उसको भी इस सॉफ्टवेयर के बारे में नॉलेज मिल सके। तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको मेरी ये वीडियो कैसी लगी, इस सॉफ्टवेयर के बारे में कमेंट करके ज़रूर बताना कि तो ये software one man army software है या नहीं। तो इसलिए मिलते हैं मेरी अगली ऐसी ही न्यू वीडियो के साथ, तब तक के लिए खुश रहिए, आबाद रहिए, tata, bye bye, take care, stay safe.